हमारे शेर्शा उन शेरों के आगे खड़े हो गए और अपनी जैकेट उतार कर शेर को गिफ्ट करने लगे मगर लायन को जैकेट का कलर पसंद नहीं आया शेर्शा को पहले अटैक में जटका तो लगा मगर उनकी बुद्धी ठिकाने नहीं आई जिसका सबूत है ये दूसरा आटैक नाखुन चुप चुके हैं दाद गड़ चुके हैं शायद पतलून भी गीली हो चुकी होगी लेकिन बहादूर शेर्शा को शायद इसमें मजा आ रहा है अरे इतना खतरा तो वो सुबह ब्रिक्फस्ट में खाते हैं मगर शेरों से जादा अन्प्रिडिक्टिबल इस वक्त हमारे शेर्शाजी हैं इनका क्या किया जाए